नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है LiFiTeaching की एक और फ्रेश वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको ये नहीं बताऊंगा कि आप ये प्रश्न पढ़ लो पास हो जाओगे, बिल्कुल भी नहीं बताऊंगा दोस्तों। और ना ही मैं आपको ये बोलूंगा कि आप ये प्रश्न रट लो और आप 3 मार्च के पेपर में पास हो जाओगे। नहीं दोस्तों, ऐसा मैं बिल्कुल भी नहीं बोलूंगा। पर दोस्तों एक बात मैं आपसे बोलना चाहूंगा कि मैं आपके लिए ओल्ड पेपर लेके आया हूँ। मैं आपके लिए जो पीछे हमारा ओल्ड पेपर हुआ था दिसंबर के अंदर, वो लेके आया हूँ। अगर दोस्तों आप उसे समझ लेते हो कि क्वेश्चन कैसे आते हैं, बहुत ही आसानी से आप अपना पेपर पास कर सकते हो, जो कि आपका 3 मार्च को है। अब दोस्तों यहाँ पे बात आती है कि जो कुछ ज़्यादा ही शाणे स्टूडेंट हैं वो क्या कहेंगे, वो ये कहेंगे कि सिलेबस तो चेंज हो चुका है। दोस्तों ऐसा नहीं है। जो हमारी ओल्ड बुक थी उसके अंदर कुछ चैप्टर थे जिनको हटा दिया गया है, जैसे कि MS access है, आउटलुक है, ये फालतू के चैप्टर थे उनको हटा दिया है। जैसे कि हमारा MS Excel, PowerPoint, WinWord और इसी के साथ साथ कंप्यूटर का जो बेसिक है वो दोस्तों बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है। तो मेरे ख्याल से कहीं ना कहीं हमें लगता है कि ये ओल्ड पेपर हमें बहुत कुछ सिखा सकता है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा एंड तक देखो और चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि मेरे पास ये ओल्ड पेपर है, चलिए हम इसे पढ़ते हैं। पहला जो क्वेश्चन है वो है दोस्तों, MS access में एक ही तालिका में अन्य फील्ड की गणना के आधार पर एक फील्ड बनाने के लिए किस डेटा टाइप का उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो है कैलकुलेटेड। पर दोस्तों आपको ये क्वेश्चन छोड़ना है। क्यों छोड़ना है? क्योंकि दोस्तों हमारी जो नई बुक है उसमें MS access का जो लेसन है वो हटा दिया गया है। इसका मतलब आपको ये क्वेश्चन नहीं पढ़ना है। और वैसे भी दोस्तों आप सभी को पता है कि जो जुलाई बैच का एग्जाम है वो नई बुक में से आने वाला है। और यहाँ पे दोस्तों मैं आपसे ना एक छोटी सी जानकारी और शेयर करना चाहता हूँ। दोस्तों हमने आपके लिए जो नई बुक RSCIT की उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यानी कि लेसन वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और दोस्तों नोट्स भी तैयार किए हुए हैं। तो अगर आप उनको देख सकते हो तो उनको जरूर देखना। उन सभी की प्लेलिस्ट आपको LiFiTeaching YouTube channel पर मिल जाएगी। तो चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 पर। यहाँ पे दोस्तों लिखा हुआ है कि निम्नलिखित का मिलान करें। यहाँ पे आपने मिलान करना है निम्नलिखित का, जैसे कि MS Word 2010 के सामने क्या आना चाहिए, MS Excel के सामने क्या आना चाहिए, PowerPoint के सामने क्या आना चाहिए और एक्सेस के सामने क्या आना चाहिए। तो दोस्तों जो MS Word है उसके अंदर बनते हैं डॉक्यूमेंट। तो दोस्तों जो सही है वो इस प्रकार से है, यानी कि फर्स्ट और S, okay. और इसी तरह जैसे कि एक्सेल है, एक्सेल के अंदर क्या बनता है, एक्सेल के अंदर बनती है दोस्तों सीट, तो एक्सेल के इक्वल Q होगा, ओके। और इसी प्रकार से MS PowerPoint, दोस्तों MS PowerPoint के अंदर स्लाइडें बनाई जाती हैं, तो ये MS PowerPoint equal slide आएगा। और जो एक्सेस है यह दोस्तों DBMS होता है, यानी कि डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, तो इसके अंदर डेटाबेस इसके इक्वल है, ओके। तो ये था हमारा सेकंड क्वेश्चन। अभी चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 पे। यहाँ पे क्वेश्चन लिखा हुआ है, रिक्त स्थान का उपयोग वर्तमान विंडो को दो हिस्सों में विभाजित करने के लिए किया जाता है ताकि आप एक ही समय में एक ही दस्तावेज के विभिन्न अनुभाग को देख सकें। तो इसमें जो ऑप्शन है वो है macros, split window, new window, grid line. तो दोस्तों यहाँ से अगर क्वेश्चन को ध्यान से देखोगे, जैसे कि मैं दोबारा से पढ़ देता हूँ, रिक्त स्थान का उपयोग वर्तमान विंडो को दो हिस्सों में विभाजित करने के लिए किया जाता है। यानी कि दोस्तों यहाँ पे ये पूछा गया है वर्तमान जो विंडो होती है उसे दो हिस्सों में विभाजित करना है, तो उसके लिए कौन सी ऑप्शन काम आएगी। तो दोस्तों इसके लिए ऑप्शन होती है स्प्लिट विंडो। और दोस्तों यह ऑप्शन आप MS word के व्यू टैब के अंदर जाकर देख सकते हो, वहां पे आपको ये ऑप्शन मिल जाएगी। और दोस्तों यहाँ पे मैं एक बात और आपको बता दूं, स्प्लिट विंडो जो ऑप्शन होती है वह दोस्तों एक्सेल के अंदर भी होती है, पर दोस्तों एक्सेल के अंदर वो चार भागों के अंदर सीट को बांटती है, तो ये आप स्पेशल ध्यान रखें। ओके, अभी चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4 पे। डेटा क्या है? तो दोस्तों यहाँ पे डेटा बोला गया है कि डेटा क्या है। वो डेटा नहीं जो हमारे मोबाइल के अंदर होता है, जैसे कि 1 MB download हो गया, 2 MB, वो डेटा नहीं होता दोस्तों, वो होता है डाटा। ओके, और ये डेटा की बात हो रही है, तो चलिए ऑप्शन को पढ़ लेते हैं पहले तो। यह कच्चे असंसाधित तथ्यों सहित पाठ, छवि, संख्या और ध्वनि है। यह कार्यक्रमों का एक सेट है। यह एक हार्डवेयर डिवाइस है जिसमें कीबोर्ड, माउस, मॉनिटर इत्यादि शामिल हैं। यह दूसरी पीढ़ी का कंप्यूटर है। तो दोस्तों यहाँ पे जो फर्स्ट ऑप्शन है यह कच्चे असंसाधित तथ्यों सहित पाठ, छवि, संख्या और ध्वनि है। जी हाँ दोस्तों, यही होता है डेटा। जैसे कि आपके पास कोई सॉन्ग पड़ा है, वीडियो फाइल पड़ी है, कोई इमेज फाइल पड़ी है, तो वो दोस्तों डेटा कहलाता है। ओके, अब दोस्तों यहाँ पे डेटा और सूचना में एक अंतर भी होता है। जैसे कि जो डेटा हमने इकट्ठा किया है वो तो डेटा ही कहलाएगा, पर दोस्तों अगर उस डेटा को आप किसी के सामने प्रेजेंट कर देते हो तो दोस्तों वो सूचना के तौर पे जाना जाता है। जैसे कि न्यूज़पेपर वाले पहले न्यूज इकट्ठी करते हैं तो वो उनका डेटा होता है, और अगली सुबह जब वो प्रदर्शित करते हैं तो वो दोस्तों एक सूचना के अंदर बदल जाती है। इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5, निम्नलिखित में से सबसे उपयुक्त विकल्प चुने। तो यहाँ पे हमें सबसे अच्छा और जो सही विकल्प है उसे देखना है। तो चलिए ऑप्शन को पढ़ लेते हैं। इलेक्ट्रॉनिक भुगतान प्रणाली में डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड का उपयोग किया जाता है। सेकंड ऑप्शन है OMR का पूरा नाम ओनली मैग्नेटिक रीडर है, और सी ऑप्शन है स्काइप सिस्टम सॉफ्टवेयर का एक उदाहरण है, और डी है प्रिंटर के आउटपुट गुणवत्ता हर्ट्ज में मापी जाती है। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो ए है। अब ए क्यों है? क्योंकि दोस्तों जो डेबिट कार्ड और जो क्रेडिट कार्ड होते हैं वह दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक भुगतान के अंदर जाने जाती हैं, यानी कि वो डिजिटल तौर पे होती हैं, तो वो इलेक्ट्रॉनिक भुगतान प्रणाली के अंतर्गत आती हैं। ऐसे दोस्तों OMR इसकी फुल फॉर्म होती है ऑप्टिकल मार्क रीडर, न कि मैग्नेटिक रीडर, तो यहाँ पे ये भी गलत है। और दोस्तों जो स्काइप होता है यह ऑनलाइन वीडियो कॉलिंग करने के लिए होता है, न कि एक सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है, तो ये भी यहाँ पे गलत है। और दोस्तों जो प्रिंटर की आउटपुट गुणवत्ता होती है वो ppm में मापी जाती है, यानी कि पेज प्रति मिनट में मापी जाती है, न कि हर्ट्ज के अंदर। तो इस प्रकार से यहाँ पे ए विकल्प बिल्कुल सही है। ओके, चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6 पे।
तो यहाँ पे अपने क्वेश्चन पढ़ते हैं। सबसे पहले रिक्त स्थान कुंजी आपको कर्सर के दाईं ओर वर्ण को हटाने में सक्षम बनाती है। एंड, बैकस्पेस, डिलीट, होम। तो दोस्तों यहाँ पे जो इसका सही आंसर है वो है दोस्तों डिलीट। ओके, यानी कि अगर आपने किसी भी अक्षर के दाईं तरफ के अक्षर मिटाने हैं तो दोस्तों वहां पे आप डिलीट की का इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पे दोस्तों एक एंड की भी दी हुई है। दोस्तों एंड की का इस्तेमाल होता है बिल्कुल एंड में आने के लिए, या तो किसी पेज के एंड में आने के लिए, या फिर किसी फोल्डर के अंदर बहुत सारे डॉक्यूमेंट पड़े हैं तो उन सभी के लास्ट के अंदर यानी कि अंत में आने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। और ऐसे दोस्तों बैकस्पेस जो होता है, बैकस्पेस दोस्तों दाईं तरफ के यानी कि लेफ्ट साइड के अक्षर को मिटाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे होम की का भी दिया हुआ है। होम की यानी कि अगर दोस्तों एक फोल्डर के अंदर बहुत सारी फाइलें हैं तो दोस्तों आपको फर्स्ट वाली फाइल पे लेके आएगी, या फिर अगर दोस्तों बहुत सारी लाइनें हैं तो आपको फर्स्ट लाइन पे लेके आएगी। तो इस तौर पे होम की का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों वीडियो के बीच में आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 7, चलिए इसे पढ़ते हैं। मान लें कि वर्कशीट की सामग्री ऐसी है कि जब प्रिंट आउट लेते हैं तो यह एकाधिक पृष्ठों में आएगा और अब आप उसकी वर्कशीट के प्रिंट आउट को MS Excel 2010 में एक पेज में प्रिंट लेना चाहते हैं तो हम इसका उपयोग करते हैं। यानी कि दोस्तों यहाँ पे सिंपल सी भाषा में आपको बताता हूँ, यहाँ पे इसने पूछा क्या है। यहाँ पे इसने ये पूछा है कि एक एक्सेल की एक सीट है और उसका आपने प्रिंट लेना है, और दोस्तों जो उस सीट के अंदर मैटर है वो दोस्तों दो या फिर दो पेज से ज्यादा का है। तो इन्होंने यहाँ पे ये पूछा है कि उस दो पेज या दो से ज्यादा के मैटर को एक ही पेज पे प्रिंट करने के लिए कौन सी ऑप्शन इस्तेमाल की जाएगी MS Excel 2010 के अंदर। तो चलिए ऑप्शन को पढ़ लेते हैं। No scaling, fit sheet on one page, fit sheet on multiple page, merge and centre. तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है, बिल्कुल सही आंसर है, वो है दोस्तों fit sheet on one page, यानी कि जितनी भी सीट है उनको एक पेज में फिट कर दो। ओके, नो स्केलिंग दोस्तों जो स्केल होता है उसे हटाने के लिए इस्तेमाल होता है, और fit sheet on multiple page यानी कि एक सीट को एक से अधिक पेज पे अगर आ रही है तो उसे आ जाने दो। और दोस्तों लास्ट में है मर्ज एंड सेंटर, ये होता है दोस्तों बहुत सारे सेल को एक सेल में मिला के और उसका जो अलाइनमेंट है वो सेंटर का करना ताकि वो अक्षर बीच में दिखाई दे। तो यहाँ पे दोस्तों बी है वो बिल्कुल सही आंसर है। ओके, चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8 पे। इसमें से कौन सा सोशल नेटवर्किंग साइटों की श्रेणी में है? तो यहाँ पे ऑप्शन दे रखी है Facebook, Twitter, LinkedIn, Google, Yahoo और अलेक्सा।
Microsoft Edge, Mozilla Firefox और क्रोम, फ्लिपकार्ट, अमेजन और स्नैपडील। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले तो मैं इसका राइट आंसर है वो आपको बताता हूँ। इसका राइट आंसर है दोस्तों फेसबुक, ट्विटर और लिंक्डइन, यानी कि ए नंबर इसका राइट आंसर है। इसी प्रकार से दोस्तों जो बी के अंदर ऑप्शन दे रखे हैं जैसे कि गूगल, याहू और अलेक्सा, ये सर्च इंजन के तौर पे मानी जाती हैं। तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है, तो आपको इस वीडियो को ध्यान से देखना चाहिए। और दोस्तों सी में जो ऑप्शन दे रखे हैं जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट एज, मोजिला फायरफॉक्स और क्रोम, तो दोस्तों ये होते हैं वेब ब्राउजर और इनके अंदर जो सबसे लोकप्रिय है वो है दोस्तों हमारा गूगल क्रोम। ध्यान रहे गूगल है वो सर्च इंजन है और गूगल क्रोम है वो दोस्तों एक वेब ब्राउजर के तौर पे जाना जाता है। ओके, और डी के अंदर ऑप्शन दे रखे हैं जैसे कि फ्लिपकार्ट, अमेजन और स्नैपडील, ये होते हैं दोस्तों ऑनलाइन शॉपिंग के लिए वेबसाइट है। मेरे ख्याल से आपने फ्लिपकार्ट, अमेजन या फिर स्नैपडील से कुछ प्रोडक्ट मंगवाए भी होंगे। बाकी आपको बता दूं मैंने तो इनका इस्तेमाल किया है, स्नैपडील का नहीं किया, फ्लिपकार्ट और अमेजन का किया है। ओके, तो चलिए चलते हैं अपने फिर नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9 पे। रिक्तिस्थान एक प्रकार के वायर्ड केबल हैं जिसमें इंसुलेशन से घिरा एक केंद्र तार होता है और फिर ब्रेडेड तार की ढाल होती है। तो दोस्तों यहाँ पे एक केबल की बात की हुई है, तो इसमें केबल देख लीजिए जैसे कि ट्विस्टेड पेयर है, कोएक्सियल है, ऑप्टिकल फाइबर है। तो जो इसका आंसर है वो है दोस्तों कोएक्सियल। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 10 पे। निम्नलिखित में से कौन सा प्राथमिक कुंजी का लाभ नहीं है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन को आपको छोड़ देना चाहिए क्योंकि दोस्तों यह क्वेश्चन है MS access का, और जैसे कि मैंने आपको बता ही दिया कि MS access अब हमारे सिलेबस के अंदर नहीं है। ओके, तो चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11 पे। तो यहाँ पे दोस्तों वक्तव्य दिए हुए हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपके एग्जाम के अंदर वक्तव्य वाले क्वेश्चन भी आएंगे, यानी कि उसके अंदर दो वक्तव्य दिए होंगे और आपसे पूछेगा पहला सही है या फिर दूसरा सही है, दूसरा सही है या फिर पहला सही है, या फिर दोनों सही है या फिर दोनों ही गलत हैं। तो इस प्रकार से कुछ क्वेश्चन पूछा जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे मैं आपसे एक सॉरी भी बोलना चाहूँगा छोटा सा, क्योंकि दोस्तों मेरे को लगता है कि मैं थोड़ा सा तेज बोल रहा हूँ, तो दोस्तों आप अपना दिमाग है वो थोड़ा खुला रखें। ओके, और वैसे एक बार में समझ में ना आए तो इस वीडियो को दोबारा से देख लेना, और दोस्तों फिर भी समझ में न आए तो कोई दिक्कत नहीं है, आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं उसका रिप्लाई 100% दूंगा। ओके, तो अभी वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे और अपने इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं। टाइटल बार प्रोग्राम विंडो के नीचे दिखाई देती है और डेटाबेस के बारे में जानकारी प्रदर्शित करती है और कुछ प्रोग्राम फंक्शन तक पहुंच प्रदान करती है। तो दोस्तों यहाँ पे टाइटल बार के बारे में इन्होंने बताया है कि टाइटल बार विंडो के नीचे दिखाई देती है। तो पहले तो ऐसे करते हैं, अपना सेकंड वक्तव्य भी पढ़ लेते हैं, फिर इस पे बात करेंगे। स्टेटस बार प्रोग्राम विंडो के शीर्षक पर दिखाई देता है और डेटाबेस फाइल और फाइल पाथ का नाम प्रदर्शित करता है। तो दोस्तों इन वक्तव्य को मैं दोबारा से आपको समझाता हूँ। टाइटल बार प्रोग्राम विंडो के नीचे दिखाई देती है, तो दोस्तों यहाँ पे क्लियर हो जाता है, यानी कि इसने ये बोला है कि टाइटल बार प्रोग्राम विंडो के नीचे दिखाई देती है।
और दोस्तों ऐसा नहीं होता, टाइटल बार तो बिल्कुल यानी कि जो हमारी विंडो होती है उसके बिल्कुल ऊपर दिखाई देती है। तो वक्तव्य 1 तो गलत हो गया। ओके, अभी आते हैं वक्तव्य 2 पे। स्टेटस बार प्रोग्राम विंडो के शीर्ष पर दिखाई देता है। तो दोस्तों स्टेटस बार जो होता है वो शीर्ष पे नहीं बल्कि बिल्कुल नीचे जो हमारी टास्क बार होती है उसके ऊपर दिखाई देता है। तो यहाँ पे ये वक्तव्य इसका गलत हो गया, यानी कि दोनों वक्तव्य, वक्तव्य 1 और वक्तव्य 2 गलत हैं। ओके, समझ में आ गया, यानी कि टाइटल बार तो सबसे ऊपर होती है, शीर्षक के अंदर टाइटल बार होती है, इसने दोस्तों उल्टा लिख दिया ताकि हम कंफ्यूज हो जाएं। पर दोस्तों हमें कंफ्यूज नहीं होना है, हमें क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है और फिर इसका आंसर देना है। और दोस्तों आपको बता दूं, कभी कभी परीक्षा में क्या होता है ना, हमें क्वेश्चन का सही आंसर पता होता है फिर भी हम गलत कर देती हैं, क्योंकि दोस्तों एग्जामिनर जो होता है वो एग्जाम पेपर को इसी तरीके से बनाता है ताकि सिंपल से सिंपल क्वेश्चन में स्टूडेंट है वो कंफ्यूज हो जाए। तो दोस्तों यहाँ पे आपको कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। ओके, तो चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12 पे। यहाँ पे देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 12 है, चलिए इसे पढ़ते हैं। विद्यालय के बच्चों के लिए होमवर्क करने में कंप्यूटर का उपयोग कैसे किया जाता है। यहाँ पे इन्होंने ये बोला है कि बच्चे किस प्रकार से कंप्यूटर का उपयोग करके अपना होमवर्क कर सकते हैं। तो ऑप्शन अपने सामने है, डॉक्यूमेंट बनाकर, एक्सेल शीट और इंटरनेट के उपयोग से, डिजिटल विज्ञापन बनाकर और मीटिंग शेड्यूलिंग से, ऑनलाइन बॉलीवुड फिल्मों के वीडियो देखकर, स्कूल के बच्चों के लिए कंप्यूटर का कोई उपयोग नहीं है। दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल साफ साफ इसका आंसर नजर आ रहा होगा, अब आप खुद ही देख लो। देखो, स्कूली बच्चों के लिए कंप्यूटर का कोई उपयोग नहीं है, क्यों नहीं है? उपयोग तो है। और इसके ऊपर वाला जो ऑप्शन है ऑनलाइन बॉलीवुड फिल्मों के वीडियो देखकर, तो दोस्तों जरूरी थोड़ी है कि हर टाइम वीडियो ही देखें, कभी कभी हो सकता है और देखना भी चाहिए, बट एनी टाइम तो नहीं है ना। तो ये भी ऑप्शन गलत है। और बी ऑप्शन जो है डिजिटल विज्ञापन बनाकर और मीटिंग शेड्यूल करके, तो दोस्तों ये विद्यार्थियों के लिए नहीं होता, जैसे कि जो बिजनेसमैन होता है वो इसका इस्तेमाल कर सकता है बट स्टूडेंट नहीं कर सकते। तो ए नंबर है वही हमारा सही है, यानी कि एक विद्यार्थी अपने डॉक्यूमेंट बना सकता है, एक्सेल की सीट बना सकता है और इंटरनेट पे पढ़ सकता है, जैसे कि आप अभी पढ़ रहे हो। बिल्कुल सही एग्जाम्पल है इसका, है ना। तो चलिए अपने चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13 पे। डॉक्यूमेंट में हेडर और फुटर लगाने का क्या उपयोग है? तो यहाँ पे इन्होंने पूछा है कि डॉक्यूमेंट में हेडर और फुटर हम क्यों लगाते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि हेडर और फुटर होते क्यों हैं। चलिए मैं आपको बताता हूँ। अब दोस्तों बुक होती है या फिर नोटबुक होती है, उसमें आपने देखा होगा ऊपर की साइड में, चलिए हम नोटबुक का ही इस्तेमाल कर लेते हैं। जैसे कि आपको फोटो में दिखाई दे रहा है, ये जो एरिया है यानी कि एक लाइन दी हुई है और यहाँ पे एक बॉक्स दिया हुआ है ताकि हम यहाँ पे पेज नंबर और अपनी डेट वगैरह लिख सकें। तो दोस्तों यह एक एग्जाम्पल है अपने हेडर का, यानी कि हेडर पेज के ऊपर वाले हिस्से में होता है और दोस्तों फुटर जो होता है वो होता है बिल्कुल पेज के नीचे। जैसे कि आपका जो क्वेश्चन पेपर आएगा ना, उसके फुटर के अंदर दोस्तों पेज नंबर लिखा होगा डेट लिखी होगी और दोस्तों सीरीज होती है कि आपके पास कौन सी सीरीज है, ये कुछ लिखा होगा, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख ही सकते हो। ये मैंने ओल्ड पेपर का जो फुटर है वो आपको दिखाया है। दोस्तों ये एग्जाम्पल के तौर पे दिखाया है, जरूरी नहीं है कि ऐसा ही हो, आपकी नोटबुक में अलग हो सकता है, आपकी किसी और बुक में अलग हो सकता है। तो यहाँ पे ये तो क्लियर हो गया कि हेडर पेज के बिल्कुल ऊपर वाले हिस्से में होता है और फुटर बिल्कुल पेज के नीचे वाले हिस्से में होता है, और ये दिखते कैसे हैं ये भी आपको पता चल गया। अभी हम क्वेश्चन के ऑप्शन है वो पढ़ लेते हैं। तो ए नंबर ऑप्शन दिया गया है, इसका उपयोग किसी वेब पृष्ठ या बाहरी दस्तावेजों से जोड़ने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे ए नंबर तो बिल्कुल भी नहीं होगा, ये बिल्कुल गलत है। बी नंबर ऑप्शन पढ़ते हैं, इसका उपयोग डॉक्यूमेंट में उस पार्ट को शामिल करने के लिए किया जाता है जिसे प्रत्येक पृष्ठ पर दोहराया जाना है, जैसे कंपनी का नाम और पृष्ठ संख्या। हाँ, ये बिल्कुल सही है, क्योंकि दोस्तों आपको ना बता दूं मैं, जैसे कि हेडर जो होता है उसे दोस्तों एक बार लगा देते हैं और वह दोस्तों आगे वाले पेज पे ऑटोमेटिक ही शो करता है। ये थोड़ी होता है कि जो नोटबुक बनाते हैं उनको ये जो ऊपर वाला बॉक्स होता है इसे बार बार कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट करना पड़ता है, ऐसा नहीं करना पड़ता दोस्तों। वो एक फर्स्ट वाले पेज पे बनाते हैं और आगे वाले पेज से वो ऑटोमेटिक लगता रहता है। तो दोस्तों यहाँ पे बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही है। चलिए अपने सी को भी पढ़ लेते हैं, इसमें क्या लिखा हुआ है। इसका उपयोग डॉक्यूमेंट की थीम और पेज पृष्ठभूमि को बदलने के लिए किया जाता है। नहीं दोस्तों, डॉक्यूमेंट की थीम बदलने के लिए इसका इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करते। और डी नंबर जो ऑप्शन है वो है, इसका उपयोग किसी स्थान या टेक्स्ट के चयन की पहचान करने के लिए किया जाता है जिसका नाम आप भविष्य के संदर्भ के लिए करते हैं। जी नहीं दोस्तों, यानी कि यहाँ पे अपना जो बी नंबर ऑप्शन है वही बिल्कुल सही है। ओके, तो चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14 पे। कंट्रोल पैनल में विकल्प जिसके द्वारा हम डिवाइस की ऊर्जा खपत का प्रबंध कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन दे रखे हैं पावर विकल्प, इंटरनेट विकल्प, इलेक्ट्रिसिटी विकल्प और मेल मर्ज। तो इसमें ऑप्शन है पावर विकल्प, इंटरनेट विकल्प, इलेक्ट्रिसिटी विकल्प, मेल मर्ज। तो इसमें दोस्तों जो राइट आंसर है वो है पावर विकल्प। अब दोस्तों पावर विकल्प में ना कुछ ऑप्शन होती हैं, जैसे कि पावर सेविंग मोड होता है, ताकि अगर हमारे कंप्यूटर या फिर जो लैपटॉप होता है उसकी बैटरी कम रह गई है तो वो बैटरी कम खपत करे, इसके लिए हम पावर विकल्प में जाकर और ये भी चेक कर सकते हैं कि हमारी बैटरी कितनी रह गई है और कितना टाइम चलेगी। और वहाँ पे पावर सेव मोड भी होता है ताकि हम अपने कंप्यूटर लैपटॉप की जो बैटरी की खपत है उसे कम कर सकें। इसके आगे वाला विकल्प है इंटरनेट विकल्प। यहाँ पे दोस्तों इंटरनेट विकल्प इसलिए इस्तेमाल होता है, दोस्तों इंटरनेट विकल्प जो ऑप्शन है वह दोस्तों इंटरनेट की सेटिंग करने के लिए होती है, जैसे कि वाईफाई से कनेक्ट करना है या फिर कोई पासवर्ड वगैरह करना है तो उसके लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। और इलेक्ट्रिसिटी विकल्प दोस्तों ये तो होता ही नहीं है। और इसके बाद में है मेल मर्ज। अब दोस्तों जो मेल मर्ज जो ऑप्शन होती है यह दोस्तों विनवर्ड के अंदर होती है, यानी कि एक से अधिक लोगों को मेल भेजने के लिए मेल मर्ज विकल्प का इस्तेमाल किया जाता है। तो हमारा जो सही ऑप्शन है वो है दोस्तों पावर विकल्प। ओके, तो चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15 पे। ईमेल भेजने के दौरान रिक्त स्थान संदेश की सामग्री का वर्णन करता है। तो यहाँ पे ऑप्शन है टू, सब्जेक्ट, अटैचमेंट, BCC। यहाँ पे दोस्तों इसका जो आंसर है वो है दोस्तों अटैचमेंट। अब आप सभी को पता है कि जब हम ईमेल लिखते हैं तो हम टू के अंदर आके जिसे भेजनी है उसका ईमेल एड्रेस जो होता है वो लिखते हैं। उसके बाद में सब्जेक्ट होता है, सब्जेक्ट के अंदर हम क्या लिखते हैं, सब्जेक्ट के अंदर हम संदेश के बारे में लिखते हैं कि यह मेल हमने किसके बारे में भेजना है। अटैचमेंट यानी कि जो फाइलें हम ऐड करते हैं उसकी सामग्री यहाँ पे होती है। और BCC blind carbon copy, और दोस्तों इसके अलावा एक और होता है CC होता है कार्बन कॉपी। तो यहाँ पे आप इसका भी ध्यान रखें। तो इसका जो राइट आंसर है वो दोस्तों अटैचमेंट है। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16 पे। विंडोज 10 में सेटिंग ऐप विंडोज में निम्न में से कौन से कॉन्फ़िगरेशन विकल्प डिवाइस सेटिंग मेन्यू से संबंधित हैं? तो दोस्तों यहाँ पे इन्होंने ये पूछा है कि विंडो 10 की जो सेटिंग होती है उनके अंदर कौन कौन सी कॉन्फ़िगरेशन विकल्प डिवाइस सेटिंग मेन्यू से संबंधित होते हैं, यानी कि जो डिवाइस की सेटिंग होती है उससे संबंधित होते हैं। ए नंबर ऑप्शन है पृष्ठभूमि छवि और रंग बदलना, बी नंबर ऑप्शन है रीजन, स्पीच और टाइम विकल्प, नंबर सी ऑप्शन है वाईफाई, एरोप्लेन मोड, VPN प्रबंधित करना, और डी नंबर ऑप्शन है ब्लूटूथ, प्रिंट और माउस या फिर कीबोर्ड। तो जो इसका जो राइट आंसर है वो है दोस्तों ब्लूटूथ, प्रिंटर, माउस या फिर कीबोर्ड। अब ये क्यों है? क्योंकि दोस्तों आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो। अब दोस्तों आपको पता है कि विंडोज 10 के अंदर जो सेटिंग विकल्प होता है उसके अंदर A, B, C, D ये तीनों विकल्प होते हैं। पर दोस्तों यहाँ पे इन्होंने ये पूछा है कि ओनली डिवाइस सेटिंग, और डिवाइस कौन सी होती है, जैसे कि प्रिंटर हो गया, माउस हो गया, कीबोर्ड हो गया, ये दोस्तों होती है हमारी डिवाइस। तो यहाँ पे इसका जो राइट आंसर है वो दोस्तों डी है। ओके, चलिए चलते हैं फिर अपने नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 पे। निम्नलिखित में से कौन सा पॉइंटिंग डिवाइस नहीं है? अब दोस्तों सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि पॉइंटिंग डिवाइस होती कौन कौन सी हैं। और दोस्तों ये क्वेश्चन पीछे वाले एग्जाम में भी आया था, यानी कि 30 दिसंबर से जो पहले एग्जाम हुआ था सितंबर के अंदर, उसके अंदर भी ये क्वेश्चन आया था। उसके अंदर दोस्तों बहुत सारे नाम दिए गए थे और पूछा गया था कि इनमें कौन कौन से पॉइंटिंग डिवाइस हैं। तो यहाँ पे वही क्वेश्चन उलट पुलट के दे दिया है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताता हूँ कि पॉइंटिंग डिवाइस होते कौन कौन से हैं। दोस्तों वो डिवाइस जिसके माध्यम से हमारे कंप्यूटर पे एक पॉइंट आता है, जैसे कि माउस होता है, जब हम माउस को चलाते हैं तो मॉनिटर पे एक छोटी सी एरो आती है। अब दोस्तों मेरे ख्याल से आपने ओनली माउस ही देखा होगा पॉइंटिंग डिवाइस के अंदर, वैसे और भी बहुत सारे होते हैं जैसे कि ट्रैक बॉल भी होता है, जॉयस्टिक भी होता है, अदर भी बहुत सारे डिवाइस होते हैं। तो यहाँ पे अपने जो ऑप्शन है तो दे रखे हैं, जैसे कि माउस देर का है, टच पैड देर का है, ट्रैक पॉइंट देर का है, CRT देर का है। तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो है दोस्तों CRT। अब क्यों है, जैसे कि माउस है, ये भी दोस्तों एक पॉइंटिंग डिवाइस है, टच पैड है जो कि हमारे होता तो माउस ही है, पर दोस्तों यह लैपटॉप के ऊपर जो टच पैड होती है वो माउस के तौर पर ही इस्तेमाल होती है, तो यह भी दोस्तों एक पॉइंटिंग डिवाइस है। और इसके अलावा जो C है ट्रैक पॉइंट, ये भी दोस्तों एक पॉइंटिंग डिवाइस भी होती है। चलिए मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि हमारा जो लैपटॉप होता है उसके अंदर ही दोस्तों जो कीबोर्ड होता है उसके अंदर एक छोटी सी गोल बॉल होती है, तो उसको जिस साइड भी हम करते हैं उस साइड ही हमारा माउस पॉइंटर यानी कि जो हमारा कर्सर होता है वो चला जाता है। यानी कि अगर सिंपल भाषा में बोलूं तो जो ट्रैक पॉइंट होता है यह भी दोस्तों हमारे माउस की तरह ही काम करता है। ओके, तो इसका जो आंसर है वो CRT है, क्योंकि दोस्तों CRT monitor होता है जो कि एक आउटपुट डिवाइस है, तो यह एक पॉइंटिंग डिवाइस नहीं होती है। इसी के साथ दोस्तों आज की इस वीडियो को हम खत्म करते हैं और अभी तक हमने 17 क्वेश्चन पे डिस्कस कर लिया है। बाकी जितने भी क्वेश्चन रह गए हैं उनकी वीडियो भी जल्द ही आ जाएगी। तो आप इन क्वेश्चन को अगर ध्यान से अच्छे तरीके से पढ़ते हो तो मुझे नहीं लगता कि आप पास होने से बच सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आप जरूर पास हो जाओगे। आपने बस इस वीडियो को ध्यान से देखना है। अगर एक बार में समझ में ना आए तो दोबारा देख लेना, अगर फिर भी समझ में ना आए, अगर कोई डाउट हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा। और दोस्तों हाँ, अगर आपने ये क्वेश्चन पढ़ लिए ना, मैं आपको ना आगे वाली वीडियो के अंदर ना या तो एक PDF या फिर आपको एक लिंक दे दूंगा जहां पे जाके आप इन सभी क्वेश्चन का टेस्ट दे सकते हो, ताकि आपको पता चल जाए कि आपके कितने क्वेश्चन याद हो गए हैं और आपने कितने क्वेश्चन को समझ लिया है। और हाँ, लास्ट एक बात मेरी रह गई है, अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बता दीजिए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। और हाँ, और अगर आपका कोई RSCIT friend है जो कि आपसे दूर है या फिर नज़दीक है तो इस वीडियो को शेयर कीजिए। जी हाँ, इस वीडियो को शेयर कीजिए किसी व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर या फिर किसी फेसबुक ग्रुप के अंदर या फिर किसी टेलीग्राम ग्रुप के अंदर, बट दोस्तों शेयर कीजिए जरूर, क्योंकि दोस्तों यह वीडियो आपकी मदद के लिए ही बनाई गई है। तो चलिए मिलते हैं फिर RSCIT की नेक्स्ट वीडियो के अंदर। वेट जरूर करना, वीडियो आएगी जरूर आएगी। Okay, bye, take care.